बरबाद गुलिस्ता करने को बस एक ही उलू काफी था हर शाख पे उलू बैटा है अन्जाम गुलिस्ता क्या होगा बाड तरासिदी के बाद बदहाली में डुमता बेघर पाकिस्तान तरहशत उगरवाद और आतंकवाद से सुलग रहा पाकिस्तान बेरुजगारी, महंगाई और आव्यवस्था से जूज रहा है पाकिस्तान अभाव और भूख से तिल मिलाता बेबस पाकिस्तान शोशन बेरुखी के खिलाफ उतर पड़ा सड़क पर आज पाकिस्तान शुक्रिया सोय भाई आपके जिन्दा देने के लिए आपके दरिया देने के लिए शुक्रिया बेटा आपकी तो स्कूल जाने की उमर है? तीन चार दिर हो गएने चकर लाला के आटे वास से थांगे सान पाटा नहीं मिलन डिया आटे का तो बहुत बुरा हाल है मगर इस शेक चिले को तो देखे रसी जल गई मगर बल नहीं गया अपनी देश के लिए जजबे में कोई बुराई नहीं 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 पाकिस्तान में बहुत जजबे इसनावी ममालिक के जजबे करें आटे के लिए इसए टोथा चना बाजे घना अब हाली भी करनी है तो कम से कम दुस्मनों की शही सकती का अंदाज़ा तो होना ही चाहिए आपको इंडिया बहुत बड़ा मुल्क है इंडिया इस ग्रेटेस लेकिन ये पाकितान के जूतों के नीचे है हमारी आर्मी जो है वो स्टॉंग है दुनिया में नंबर बड़ा किसी कमदूर विध्याती का किसी तेर विध्याती से अगर आप तुलना करेंगी आपको ऐसा ही जवाम मिलेगा इस भोले ने तो हमारा दिली जीत लिया कम से कम सरहदे पे तो यह काभी कॉमडी करके लोग पैड़े तो फिर इंडिया को क्यों गैड़े हो कि वह अपने बादी को Cultural पैंतीस करोड मुसल्मान हैं यहां पर 22 25 कोड़ विज़ान मुसल्मान हैं तो मुसलमानों में बड़ी बढ़े कोई पाकिस्तान के अलावा कोई मुल्क नादिया जी कोई मुल्क पाकिस्तानी अवाम के अलावा कोई माई का लाल कोई कंट्री जो बोलती है कि हम सुपर पावर हैं बगार बिजली आपने कॉमेडी में ही सही लोगा हसा करें सही बिल्खुल सही और लोगे दुखती नवस प अपने मदधब का कोई भी एक उसकी जो एक रसम है वो कर रहा हो तो आप उसे करने देंगे इंडिया बहुत आपको प्यार करता है मगर आपकी डिस्कुलदर से काफी दर्द हुआ मुझे पाकिस्तान में हिंदुों की हालत समझ आई कि सर यहां से खाना क्यों ले रहा है मैं कर दो हम उठागे रहा है मुझे गंदे लोग होते हैं बच्चों के नर्ब दिमाग में बच्चपन में डाला गया जहर आगे चरकर गांड बन जाता है जिसे समय रहते नहीं निकाला गया तो कैंसर का भी रूप ले सकता है अब हर मुसल्मान की शहादत का बदला लेंगे क्यूंके अब हिंद बनेगा पाकिस्तान शुक्रिया मुसल्मिल भाई बच्चों का दिद तो बिल्कुल कच्ची मिंटी के तरह है जैसा उसे ठालेंगे वैसा है यो रूप ले लेगा बच्चों का मन बिल्कुल पवित्री और दिमाग नर्म मिंटी सा होता है नाना नानी, दादा दानी के द्वारा, धर्ब, इमानदाली और विर्ता की कहानियों और मावाप की सही जीख से एक आम बच्चा आगे चलकर माहान बनाता है विद्धर, लफ्रतों के बीच देवलप्मेंट पर ध्यान दें पानी की बून से तो पत्थर में भी छेद होयाता है, सोय भाई, कोशिच में लगे रही है, शुक्रिया आपकी मेहनत एक दिन जरूर रंग लाएगी, सोय भाई हरबचन सिंग इंडियन, और पाकिस्तानी शुय बक्तर साब आप यकीन करें कि यह ऐसे जह सगे बैन भाई दोस्त नहीं होते हैं हम दोस्त, सलेक्ट और चेंट तो कर सकते हैं, मगर परोसी नहीं है परोसी मुलकों से एक्छे संबंद, खुशाली और शांती ला सकते हैं धन्यवाद